Hello everyone, welcome to our channel BEAUTYtipsyachika. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज जो मैं review करने जा रही हूँ आपके सामने वो Organic Harvest के इस फेस वॉश का है। जैसे कि आप देख रहे हो मेरे हाथ में Organic Harvest का एक फेस वॉश है जो कि बहुत पॉपुलर हो चुका है। और Organic Harvest का जो ऐड करती है वो नेहा कक्कर है, वो बहुत सारे प्रोडक्ट्स का ऐड करती है। तो उसी के चलते मैंने भी ये फेस वॉश परचेज़ किया था और देखा था, ट्रायल किया था कि देखते हैं Organic Harvest की जो प्रोडक्ट है वो कैसे हैं। तो इस फेस वॉश के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ अपनी वीडियो में, जो कि organic skin lighten face wash है। तो आ, आप हमारे चैनल पर बने रहिए, एंड तक वीडियो ज़रूर देखिए। और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब कीजिए और फिर वीडियो देखिए। I hope आपने चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा। तो अब मैं आपको इस प्रोडक्ट का review करने जा रही हूँ। जैसे कि बताया है Organic Harvest नाम से ही ऑर्गेनिक पता चलता है कि ये एक chemical free, paraben free product बनाते हैं और इसमें किसी तरीके का हार्मफुल केमिकल यूज़ नहीं करते। सारी जो इनके प्रोडक्ट हैं वो बिल्कुल ऑर्गेनिक तरीके से बनते हैं, तो इसीलिए कंपनी का नाम Organic Harvest रखा गया है। तो इस जो फेस वॉश है ये organic skin lighten face wash है, जो कि हमारे स्किन को लाइटन करता है। मतलब ये मैंने यही सोच के लिया था कि हाँ ये स्किन को लाइटन करता है, धीरे धीरे कुछ तो इसका इफ़ेक्ट होगा। तो इसका रिज़ल्ट क्या रहा मेरे साथ मैं आपको बताऊंगी वीडियो के एंड तक, तो आप बने रहिए हमारे चैनल पर। तो ये organic skin lighten face wash है with organic saffron and sandalwood. Saffron मतलब केसर होता है और सैंडलवुड मतलब चंदन होता है। तो ये एक सैफ्रॉन और चंदन के कॉम्बिनेशन से बना हुआ एक बहुत ही अच्छा फेस वॉश बताया गया है कंपनी के थ्रू, और सल्फेट फ्री है, किसी भी तरीके का हार्म केमिकल के केमिकल से ये फ्री है, इसमें किसी भी तरीके का कोई केमिकल नहीं है। तो और इसके अंदर क्या-क्या और इसमें क्या-क्या मेंशन किया हुआ है मैं आपको शो करा रही हूँ, आप रीड कर सकते हो। तो हाँ, innovative formulas with extract of orange, organic saffron and sandalwood fights and reverse the damage cases to the skin from UV rays. अगर आपकी स्किन यूवी रेस से, सन से डैमेज हुई हुई है तो सैंडलवुड और सैफ्रॉन का जो कॉम्बिनेशन है वो आपकी स्किन को रिपेयर करेगा। आपकी जो आ, अगर सन रेसेस से स्किन डैमेज हुई है, सन टैन हुआ है, तो वो एक फार्मूला जो है सैंडलवुड और सैफ्रॉन का वो उस पर इफेक्ट करेगा। तो यही सारा चीज़ें इसमें लिखी हुई है कि ये आपके आ, जो स्किन टोन है आपका, वो आपका skin tone a one shade light करेगा, आपका स्किन जो है इवन टोन करेगा, एंड आपकी स्किन का जो कॉम्प्लेक्शन है वो इवन, वो ही मैं बोल चुकी हूँ, आपकी स्किन का कॉम्प्लेक्शन फेयर करेगा। And take a moment, think about all the amazing things plants do can do.
Organic harvest put the power of plants in the high performance product by और कि इसमें सब कुछ यही लिखा है इंग्रेडिएंट्स के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ इसके मेन मेन इंग्रेडिएंट्स। अब मैं इसको पूरा पढ़ के आपको सुनाऊंगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, बहुत लॉन्ग हो जाएगी और आप बोर होके मेरी वीडियो को छोड़कर चले जाओगे, जो कि मैं नहीं चाहती। आप मेरी वीडियो पर बने रहिए, मैं आपको मेन मेन चीज़ें बताती हूँ। तो मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता चुकी हूँ कि कौन कौन से इसमें ज़्यादा मेन मेन डले हुए हैं। और अब हम बात करते हैं कि ये किन आ, कौन कौन से स्किन के लिए। और देखो इसमें ये लिखा है फ्री ऑफ, इसमें सबसे अच्छी बात ये इसमें लिखी है ये ऑल स्किन टाइप वालों के लिए है और इसमें free of parabens, mineral oil and animal ingredients. तो जो मिनरल्स ऑयल होते हैं, जो पैराबिन होते हैं, ये सारे हार्मफुल होते हैं हमारी स्किन के लिए, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर है नहीं, ऑब्वियसली uh, नहीं होगी क्योंकि इसका नाम ही organic harvest रखा हुआ है, ऑर्गेनिक है तो इसमें ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए और नहीं है भी नहीं। तो और मैं बताना चाहूँगी ऑल स्किन टाइप के लिए है, लेकिन मेरी स्किन ऑयली है और मैंने इसको परचेज़ किया है, तो मैं अब आपको ये बताऊंगी कि ये ऑयली स्किन वालों के लिए है या नहीं है, ठीक है। और इसका जो मैं इसका जो नेट क्वांटिटी है वो हंड्रेड ग्राम है और इसका जो नेट प्राइस है वो एमआरपी जो है वो वन नाइन्टी फाइव है। शेल्फ लाइफ भी इसकी थ्री ईयर है और इसका जो एमआरपी है वो वन नाइन्टी फाइव है। तो सौ एम एल आ रहा है वन नाइन्टी फाइव, वैसे तो काफ़ी एक्सपेंसिव है, इतना ज़्यादा अफोर्डेबल भी नहीं है और इसका कोई मिनी पैक भी नहीं आता, ये सिर्फ हंड्रेड ग्राम की ही आता है, कोई फिफ्टी ग्राम का नहीं आता। तो कंपनी को इस चीज़ पर ध्यान देना चाहिए कि हाँ उनको ट्रायल पैक बनाना चाहिए। अगर कोई दो सौ रुपये की चीज़ नहीं ख़रीद सकता लेकिन हंड्रेड रुपीज़ की ख़रीद सकता है, तो कंपनी को इस पर ध्यान देना चाहिए। इसलिए आ, इसका यही पैक मैंने मंगवाया पड़ा, मैंने को ट्रायल करने के लिए भी कोई छोटी मिनी पैक नहीं मिला। तो अभी मैं आपको बता चुकी हूँ कि ये सैफरॉन एंड सैंडलवुड के इंग्रेडिएंट्स से बना हुआ है और ये हमारी स्किन को लाइटन एंड ब्राइट करता है, ऐसा ये कहा है, क्लेम किया है कंपनी ने। लेकिन मैं इसको पूरा यूज़ कर चुकी हूँ गाइज़, ये मतलब आप देखो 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 पूरा मैं यूज़ कर चुकी हूँ इसको और ये बिल्कुल खाली बोतल है। मैं आपको इसका टेक्सचर दिखा रही हूँ। इसकी जो स्मेल है, इसकी जो स्मेल, आउच, ये बिल्कुल खाली हो चुकी है। इसकी जो स्मेल है वो बहुत ही अच्छी है, जैसे कि ORGANIC PRODUCT की होती है। फ्रिक्वेंस बहुत अच्छी है इसकी, एकदम से फ्रेश फ्रेश वाली फ्रिक्वेंस है और इसका जो इसमें छोटे छोटे डॉट्स भी थे। ये इस तरीके का ट्रांसपेरेंट एक फेस वॉश है और इसके अंदर छोटे छोटे डॉट्स भी थे जो कि अभी नहीं निकले। देखो जैसे मेरे हाथ पे ये छोटा सा डॉट है, ये इसी के अंदर बहुत सारे डॉट थे जो कि हमारे स्किन पर स्क्रब का भी काम करते थे। तो ऐसा ये और एक इसकी जो फ्रिक्वेंस है वो तो मैं आपको बता चुकी हूँ, बहुत अच्छी और बहुत ही माइल्ड है, बहुत स्ट्रॉन्ग है। अगर किसी को फ्रिक्वेंस से एलर्जी है तो उनको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन मेरे को बहुत अच्छी लगी और फ्रेशनेस आ जाती थी। लेकिन जैसा कि मेरी ऑयली स्किन है और मैं इसको यूज़ किया, मैंने इसको यूज़ किया तो उस तरीके से मुझे इसका रिज़ल्ट नहीं मिला। शायद ये ऑयली स्किन वालों के लिए बिल्कुल नहीं है और ड्राई स्किन वाले और कॉम्बिनेशन स्किन वाले ही इसका यूज़ करें। आ, मेरे को इसका बिल्कुल भी ऐसा ही रिज़ल्ट नहीं दिखा जैसा कि इन लोगों ने बोला है कि ये स्किन को लाइट एंड ब्राइटन करता है। तो मैं इसका आ, मतलब ये मेरे स्किन को बिल्कुल भी इसने कुछ इफ़ेक्ट नहीं दिया। I think वो आ, ये भी हो सकता है कि मेरी स्किन ऑयली है इसलिए इसका कोई इफ़ेक्ट नहीं डाला, क्योंकि इसको फेस वॉश करने के बाद मेरी स्किन से जो ऑयल है वो बिल्कुल नहीं निकलता था। तो एकदम से चेहरा ब्राइट नहीं होता था बिल्कुल भी, बस ब्लैकनेस रहती थी, वो जो ऑयल की रहती है वो ऑयल रहता था। तो इसलिए मुझे ये प्रोडक्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। आई हो हो सकता है कि मुझे अच्छा नहीं लगा, आपको सूटेबल हो, लेकिन स्किन टू स्किन की बात होती है। लेकिन मेरा काम ये है कि मैं आपको अपने पर एक्सपेरिमेंट करके आपको एक अच्छा रिव्यू दूँ कि हाँ कौन सा प्रोडक्ट आपके लिए बेटर है, कौन सा प्रोडक्ट आपके लिए बैड है। तो वो चीज़ मैं कर रही हूँ। मेरे को ये प्रोडक्ट अच्छा नहीं लगा, मेरे को सूटेबल नहीं हुआ, तो मैं आपको भी यही चीज़ बोल रही हूँ कि मेरे को अच्छा नहीं लगा। तो आप ये करिएगा, जिन लोगों की ड्राई एंड कॉम्बिनेशन स्किन है वो इसको ट्राई कर सकते हैं। अदरवाइज़ जिनकी ऑयली स्किन है वो इसको बिल्कुल अवॉइड करें, वो पैसे बर्बाद बिल्कुल ना करें इसको परचेज़ करने में, क्योंकि मेरी ऑयली स्किन है और मैं इसको परचेज़ कर चुकी हूँ और पूरी बॉटल खाली कर चुकी हूँ, लेकिन मुझे इसका इतना सा भी इफेक्ट बिल्कुल भी फेस पर दिखाई नहीं दिया। तो आप लोगों के लिए भी ये वेस्ट ऑफ मनी ही जाएगा, इसलिए आप बिल्कुल भी परचेज़ ना करें ऑयली स्किन वाले। ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत अच्छा है। वैसे ये बहुत अच्छे तरीके से बना रखा है, इसमें छोटे छोटे डॉट्स भी है जो हमें स्क्रब का भी काम करते हैं। और टोटली माना जाए तो बहुत अच्छा कंपनी ने बहुत अच्छा फेस वॉश बना रखा है, लेकिन इसका effect I think combination dry skin वालों को ज़्यादा अच्छा मिलेगा, तो वो लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। तो मेरा एक्सपीरियंस यही रहा कि मैंने पूरी बॉटल खाली कर दी है और मुझे बिल्कुल भी इसका इफ़ेक्ट नहीं मिला। तो मेरा एक्सपीरियंस यही था इस फेस वॉश के साथ। Organic harvest की जो प्रोडक्ट है वो काफ़ी ऑर्गेनिक होते हैं, आप इनको लॉन्ग टाइम तक यूज़ करोगे तो आपको इफ़ेक्ट ज़रूर मिलेगा। लेकिन स्किन टू स्किन की बात होती है तो आप अगर और ड्राई स्किन वाले हो, आप यूज़ करोगे तो आपको ज़रूर इफ़ेक्ट मिलेगा, आपको बहुत अच्छा अच्छा इफ़ेक्ट मिलेगा। और जो लोग इसको ट्राई कर रहे हैं और जिन लोगों को ये सूट आ रहा है, प्लीज़ वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि लोगों को पता चले कि हाँ ये और ड्राई स्किन वालों के लिए बेटर है और कॉम्बिनेशन स्किन वालों के लिए भी बेटर है, बट ऑयली स्किन वालों के लिए बेटर नहीं है। तो उन लोगों को थोड़ा सा बिलीव होए कि हाँ ये फेस वॉश तो सही है, लेकिन स्किन टू स्किन भी मैच करता है। तो इसलिए जो भी इस फेस वॉश को ट्राई कर रहे हैं वो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं ताकि लोगों को हेल्प होए कि उनका जो मनी है वो वेस्ट ना जाए। हमारा चैनल का भी जो पर्पस है वो यही है कि लोगों की जो आ, अगर लोग प्रोडक्ट ख़रीदते हैं और उस प्रोडक्ट से अगर उसको फ़ायदा नहीं होता है तो वो उनका वेस्ट ऑफ मनी चली जाती है। और ऐसा मेरे साथ बहुत बार हुआ है कि मैं प्रोडक्ट परचेज़ करती हूँ और मेरे को अगर उसका रिज़ल्ट नहीं दिखता तो बहुत दुख होता है, बहुत ही दुख होता है। तो इसलिए ही मैं रिव्यू करती हूँ ताकि मेरा तो हो रहा है जैसा हो रहा है, लेकिन आप लोगों का मनी वेस्ट ना होए। मैं यही इसी पर्पज़ से अपने वीडियो बनाती हूँ कि जो चीज़ अच्छी है अच्छी बताऊँगी, जो चीज़ ख़राब है ख़राब बताऊँगी। और अपनी स्किन पर एक्सपेरिमेंट कर कर मैं आपको ये आप बताती हूँ कि आप अपना प्रोडक्ट जो भी ले सोच समझ के ले। ये प्रोडक्ट ऐसा है, अगर आपको लगता है आपको सूटेबल होगा तो आप परचेज़ करें, अदरवाइज़ बिल्कुल ना करें। तो आप इसीलिए मैंने ये चैनल बनाया है ताकि मैं लोगों की हेल्प कर सकूँ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है और हमारी रिव्यू अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए अपनी छोटी सी दीदी को, एंड हमारे चैनल को शेयर कीजिए ताकि रिव्यू आए बहुत सारे और लोगों को पता चले कि हाँ ये जो प्रोडक्ट के चैनल, इस चैनल पे जो प्रोडक्ट के रिव्यू होते हैं वो ऑनेस्ट रिव्यू होते हैं। प्लीज़ हेल्प करें हमारी और हमारा चैनल एक बहुत अच्छे लेवल पे बना, मतलब अच्छे लेवल पर ले जाइए ताकि लोगों की हम बहुत अच्छे से हेल्प कर कर सकें। ओके, अदरवाइज़ वैसे मतलब मेरा अभी चैनल टू मंथ्स ही हुए हैं और आपने मुझे बहुत सारा प्यार भी दिया है। मेरे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर पूरे होने ही वाले हैं। आप इसी तरीके से मुझे प्यार देते रहिए और मेरा चैनल एक दिन ग्रो कर जाएगा और मैं लोगों की इसी तरीके से हेल्प करती रहूँगी। ओके गाइज़, आप चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए and bye bye, take care and thanks for watching.